नमस्कार बहुत सुगयत है आपका कई बार सुकून नहीं मिलता नीन नहीं आती आखों-ाखों में सारी रात ही कट जाती है तब आप सोचते हैं पता नहीं क्यूं हमारे साथ ही ऐसा हो रा है तो जब आपकी रातों की नीन उड़ जाए तब एक छोटा सा प्रियोग करें वैसे तो देखिए आपके घर में बच्चे भी होगे आपके घर में बड़े बुजुर्ग भी होगे कुछ लोग स्वस्थ होंगे तो कुछ बीमार होंगे आज हम आपको कुछ ऐसे प्रियोग बताएंगे जो आपके जीवन की हर मुस्किलों से आपको बाहर निकालेगा टेंसन भी कम होगा, जीवन के जो परिसानिया है वो भी समाप्त होगा और अच्छी नीद आएगी अगर बार बार आपको बुरे सपने आते हैं, बहम है, नीद नहीं आती है आप चौक जाते हैं, आपके घर में किसी साथ ऐसा हो रहा है, तो अर्मान 40 पढ़कर ही सोईए आपको नीद भी अच्छी आएगी और जीवन की मुस्किलें भी कम होगी, डर और तनाव से मुक्ती मिलेगा अब हम आपको छुटे-छुटे परियोग बताएंगे, पहला परियोग है लहसन का देखें, लहसन को स्वभाग का प्रतीक माना जाता है, आप चाहें तो रात में सोने के पहले अपने तक्ये की नीचे लहसन की कुछ कलिया रख ले एक या दो और सो जाए ऐसा करने से आपके आसपास सकात्मक उर्जाप संचार होगी, निगेटिव इनर्जी समाप्त हो जाएगी, अच्छी नीद आएगी अगर आपका राहू बिगडा हुआ है, जीवन में आकस्मिक समस्या हैं, बाधाये हैं, बुरे सपने आते हैं, खासकर सपने में सांप आते हैं, तो इसका मतलब है राहू कहीं न कहीं आपको दोस्ट दे रहा है, तब ऐसे में आप हरी सौंप थोड़ा सा किसी कागज की रखाएं, तो राहू का दोस्ट इससे भी समाप्त हो जाता है, मूंग, हरा मूंग होता है न, आप अगर अपने तक्ये की नीचे थोड़ा सा हरे कपड़े में रखकर सो जाएं, बांध कर और अगले दिन उठा कर मादुरगा के मंदिन में रखाएं, तो ऐसा करने से आपक पीछे लगा कर सोते हैं, तो डरावने सपने नहीं आते हैं, सुकून के नीद आते हैं, निगेटिवटी समाप्त होती है, घर का वास्तू भी ठीक होता है, अगर आप अपने सिरहने सोने के पहले एक बरतन में पानी भर कर रखकर सोते हैं, और अगले दिन इस पानी को पौ पौचा बढ़ेगा, एक दम से आपको लगेगा सुकून आने लगा है जीवन में, कई बार पती-पत्नी के रिस्तों में बहुत भी बाद होता है, टेंसन बहुत ज्यादा, प्रेम लगता है कहीं खो गया, तब आप तक्ये के नीचे सिंदूर रखकर सोईए, अगले दिन सिंदूर को हन्मान जी के मंदिर में जाकर रखा ए आपका मंगल ठीक हो जाएगा पती-पत्नी के रिस्तों में प्रेम बढ़ेगा, अगर तुलसी के पत्ते और एक सिक्का रखकर आप सोते हैं, और अगले दिनी सिक्का को पास के मंदिर में रख देते हैं, तो आपके कि नीचे मोर पंक रख दें वैसे बड़े भी रख सकते हैं लेकिन बड़े चुकी यहां पर सात्वी नहीं रहेगी इसलिए छोटे बच्चों का ही रखे और अगले दिन इस पंक को आपको हटाना नहीं है बलकि उसे वहीं पर रहने दें बहुत चोटे बच्चे उसके तक्ये कवर में भी डाल सकते हैं आपके बच्चे चौंक कर नहीं उठेंगे डरेंगे नहीं रोहेंगे नहीं तो यह सिंपल सी चीज है लेकिन अब हम एक चोटा सा प्रयोग बता ह अगर आपके घर में कोई बीमार है आप रहें वाफ करो जाती है जाती आध के जाती है ओके बार वार के रहें लिखने है जा बड़ी बीमार को रहेंक जल तकी दीधा करें जाने लिखने की Oke अगर तकिये के नीचे आप चुकि लहसन के हमने बारे में कहा कि जरूर रख के सोया करें आप देखिएगा 2-4 दिनों में ही आपको फर्क महसूस होने लगे बहुत जरूर है अई नहीं है कि हर दिन सिक्का और तुल्सी के पत्ते आप कोई भी एक वस्तू रख कर सोए लेकिन अगर स्वास्त की बहुत मुश्किले हो तब नीमबू अपने सिराने रखे और अगले दिन इसको काट कर घर से बाहर निकल कर दाहिने हाथ में एक टुकरा रखे एक बाहिने हाथ में रखे दाहिने हाथ का टुकरा बाहिने हाथ का टुकरा दाहिने साइड फेक के मिना पूछे पीछे मुड़े घर आ जाए लेकिन अगर औसाध्य बिमारी हो मानसिक टेंशन हो तब पीपल का पत्ता पानी में डाल कर और अगले तीन सिब्लिंग पर अर्पित कर दें आपकी मानसिक परेसानी समाप्त हो जाएगी लेकिन वह कौन सी वस्तु है जो भूल कर भी रात सोते समें अपने आसपास ना रखें नहीं तो मुस्कीने बढ़ जाएगी नींद उड़ जाएगी तो वस्तु के अनुसार हमारे जीवन पर बहुत सी ऐसी चीजें हैं जिसका सकात्मक नकात्मक परभाव पढ़ता है जीवन में सुव असुव चीजों का कारण बनती है तो सोतेस में अंजाने में ही सही पर सिराने में कुछ ऐसी वस्तु है जो आपको बिल्कुल भी नहीं किसी भी तरह का गैजेट जैसे की घड़ी है मुबाइल है यह सभी पास में रखकर मसुए इसका भी गलत असर पड़ता है रात में हो सकता है आपकी नीन बार बार खुले और कभी भी अपने पर्स को अपने पास रखकर मसुए थोड़ा हटा कर सुए नहीं तो पैसों से संब अंदित दिक्कतें आ सकती है लोग अक्सर बेट रूप में भी चपल पहल लेते हैं जूते पहल कर चले आते हैं तो कभी भी अपने पैर के पास जूते चपल रखकर मसुएगा नहीं तो रात में डरावने सपने आएंगे तो इस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए जैस से आईना जिसको हम मिरर करते हैं सोते समय भूल कर भी आईना अगर आपके बेडरूम में तो इसको ओपन मत रखिए ढखकर रखिए और यह नहीं तो बहुत बड़ा दोस्त का कारण बनता है सिर के पास कुछ चीजे हैं जिसको रखकर सोने से नकात्मक बढ़ता है और बैवाही जिवन में कले सुथपन होता है तो अगर आईना है तो अभी ही हटा दे सोते समय तो बहुते जपल तो बिल्कुल भी नहीं रखना है यहां तक की धन पैसे भी नहीं रखना चाहिए पानी की बोटल बहुता है लोग अपने बेट के पास पानी रखकर सोते हैं पर पानी की बोटल सिर के पास रखकर मसोईएगा यह भी सही नहीं है मांसिक उतल पुतल करेगा क्योंकि सिरहने पानी से बराबर तन रखने से चंद्रमा प्रवाबित होता है मांसिक रूप से आ करी अच्छी रगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें अपनों से सेर करें कमेंट करें